इस सरकार को लाने में थोड़ा सा, मैं नहीं कहता कि ज्यादा सा, पर थोड़ा सा योगदान हम मेरा भी रहा है, एक एक कार्यकर्ता का रहा है। पर क्या हुआ सरकार बनने के बाद? सरकार बनने के बाद पंद्रह महीने में इन्होंने एक भ्रष्टाचार का सरकार बनाया, एक ऐसा सरकार बनाया जहां केवल नोटों के आधार पर काम होता था। वल्लभ भवन को भ्रष्टाचार का अड्डा बना के छोड़ दिया। और ये आप मुझसे मत पूछिएगा, क्योंकि आप कहेंगे कि आप तो दलगत राजनीति से प्रभावित होकर कह रहे हैं। आप मध्य प्रदेश की आम जनता से पूछ लीजिए। ट्रांसफर, पोस्टिंग, शराब, रेत उत्खनन, हर चीज का धंधा। आज जो ओछी राजनीति का परिचय कमलनाथ जी और कांग्रेस पार्टी दे रही है, ये यही दर्शाती है कि उनकी असली मानसिकता और उनकी असली नीति और नीयत क्या है। जो कमेंट इन्होंने किया एक महिला के प्रति, जो हमारी ग्रामीण क्षेत्र की महिला है, जो गांव-गांव से उठकर आई है, मेहनत मशक्कत कर आई है, पैंतीस साल का इसका जनसेवा का इतिहास है, पग पग चलकर राजनीति और जनसेवा की सीढ़ी पर चढ़ी है, सरपंच बनी है, जिला पंचायत की सदस्य बनी है, जिला पंचायत की अध्यक्ष बनी है, एक बार नहीं तीन तीन बार विधायक बनी है, कमलनाथ जी की मंत्रिमंडल की सदस्य बनी है। और इस मनुष्य की दृष्टिकोण को आप देखिए कि आज अपने सफाई में कहते हैं कि मैं उनका नाम भूल गया। तो ये आपकी, आपका मान सम्मान है आपके मंत्रिमंडल के सदस्य के प्रति कि आप उनका नाम भी भूल जाते हो। क्यों? इसलिए कि वो महिला है। क्यों? इसलिए क्योंकि वो दलित समाज की है। और आप क्या कहते हो? हंसकर इन्होंने बोला ना कि मैं तो कोई किसी की बेइज्जती नहीं करना चाहता था। हंसकर क्या कहते हैं ये डबरा की जनता को, आपको तो, आपने तो मुझे बताया नहीं कि ये इतनी बड़ी आइटम है। क्या ये महिला के प्रति कमलनाथ जी और कांग्रेस पार्टी का दृष्टिकोण है? मध्य प्रदेश में कांग्रेस को जनता के साथ कोई मोह नहीं है, जनता की चिंता नहीं है, कांग्रेस को केवल इसकी चिंता है। आज जो कमलनाथ जी एक एक विधानसभा में जा रहे हैं, पंद्रह महीने एक जिले में भी नहीं गए मुख्यमंत्री रहते हुए। उस समय केवल नोटों की चिंता थी, आज जब ये चली गई है तो वोटों की चिंता हो गई।
मेरी सोच स्पष्ट है, मैंने जनसेवा का पथ अपनाया है, राजनीति का पथ नहीं अपनाया है। और मुझे 20 साल हो गए, जनता की सेवा करना ही मेरी दृढ़ इच्छा शक्ति है और मेरा संकल्प है। कौन सा पद, कहाँ रहना चाहते हो, कैसे रहना चाहते हो, इसमें मैं रुचि नहीं रखता। मैं रुचि रखता हूँ विकास में, प्रगति में और जनसेवा में।